नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आप marg software में आपने कंपनी क्रिएट कर लिया है एंड कंपनी में कुछ मॉडिफिकेशन करना है, कोई चेंजेस करना है, जैसे कि कंपनी जो आपने क्रिएट किया है उसमें आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है, वेबसाइट चेंज करना है, ईमेल आईडी चेंज करनी है, तो क्रिएटेड कंपनी में कैसे आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि कैसे आपको कंपनी क्रिएटेड में मॉडिफिकेशन करना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, न्यू व्यूवर हैं, तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि marg software में आपको सबसे पहले कंपनी कैसे क्रिएट करना है।
यहाँ आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने marg software को ओपन कर लिया है। software ओपन होने के बाद कुछ इस टाइप से आपको शो होगा, ब्लैंक शो होगा, तो यहीं पे आपको एंटर प्रेस करना है। अब आप यहाँ देख सकते हैं एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है, क्रिएट न्यू कंपनी, इस पे आप क्लिक करेंगे अगर आपको न्यू कंपनी को क्रिएट करना है। ये स्क्रीन शो हो रही है, यहाँ पे आपको अपनी कंपनी की सारी इंफॉर्मेशन फिल करनी है कि आपके कंपनी का नाम क्या है, कैसे कैसे फिल करना है वो मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ। कंपनी नेम में मैंने Suman Education hub किया है, आपके कंपनी का जो भी नेम है आप टाइप कर सकते हैं। एड्रेस में आपका जो रजिस्टर्ड एड्रेस है वो फुल एड्रेस यहाँ पे टाइप कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए आपको स्पेस मिलता है, दो तीन कॉलम मिलते हैं, तो आप डिटेल में अपने एड्रेस को फिल कर सकते हैं। एड्रेस फिल करने के बाद फ़ोन नंबर, आपका जो भी फ़ोन नंबर है, ऑफिशियल फ़ोन नंबर है, वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ब्रांच का जो कोड है वो भी आप यहाँ फिल कर सकते हैं, तो जो भी आपके ब्रांच का कोड है वो फिल कर दीजिए। Then fax number आपको शो होगा, तो फैक्स नंबर में जो भी आपके कंपनी का फैक्स नंबर है। Then यहाँ पे आपको वेबसाइट, आपके कंपनी की अगर वेबसाइट है तो यहाँ फिल कर लीजिए, अगर कंपनी की वेबसाइट नहीं है तो इसको आप ब्लैंक रख सकते हैं। उसके बाद देखिए ईमेल आईडी, तो आपका कंपनी का जो भी ऑफिशियल ईमेल आईडी है वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके इनवॉइस पे प्रिंट होके आएगी, तो सारी इन्फॉर्मेशन जो है आप यहाँ जो भी प्रोवाइड कर रहे हैं केयरफुली कीजिए, सो that ये सारी इन्फॉर्मेशन अदर पार्टी के पास जाने वाली है। उसके बाद देखिए कंट्री आपको सेलेक्ट करना है, तो इंडिया हमारा जो कंट्री है। स्टेट यहाँ पे आप राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन में सारे स्टेट के कोड वाइज आपको शो होंगे। तो आपको यहाँ पे टाइप नहीं करना है अपने स्टेट का नेम। आप यहाँ पे कोड टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एंटर प्रेस करते ही वो स्टेट यहाँ पे पिक हो जाएगा। तो हमारा दिल्ली स्टेट है, इसलिए हम यहाँ पे ज़ीरो सेवन करते ही एंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही आप ज़ीरो सेवन करके एंटर प्रेस करेंगे दिल्ली यहाँ पे ऑटोमेटिकली ले लेगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, स्टेट में आप नेम टाइप मत कीजिएगा, अदरवाइज़ यहाँ का जो स्टेट है वो पिक नहीं करेगा। तो देखिए मैंने ज़ीरो सेवन किया तो दिल्ली ऑटोमेटिकली पिक कर लिया है इसने। अब यहाँ बिज़नेस टाइप आपको देख सकते हैं, ड्रॉप डाउन में काफ़ी सारे बिज़नेस टाइप शो हो रहे हैं। तो आपका जो भी बिज़नेस टाइप है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको, फार्मा शॉप है या फिर आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं, तो इस टाइप से आप सारे देख सकते हैं। उस टाइप से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहला ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ, फार्मा शॉप है तो फार्मा शॉप आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ देखिए एंटर जब आप प्रेस करेंगे तो वर्किंग स्टाइल आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं। इन दोनों ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो सिंगल करना चाहते हैं सिंगल कर लीजिए एंड मैंने यहाँ पे सेकेंडरी सेलेक्ट किया है। उसके बाद देखिए यहाँ जीएसटी नंबर, तो यहाँ आपकी कंपनी का जो भी जीएसटी नंबर है वो आप फिल कर लीजिए। उसके बाद एंटर प्रेस करना है आपको एंड यहाँ पे एक्सपायरी डेट में आप कुछ मत डालिए, एंटर प्रेस कर दीजिए। वैट नंबर तो अब है नहीं तो यहाँ पे एंटर प्रेस कर दीजिए। एक्सपायरी डेट इसको भी डीएलएन नंबर है तो यहाँ पे कर लीजिए। अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन है तो आप कर सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर अगर आपके पास है तो यहाँ पे आपका जो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर है वो फिल कर लीजिए, उसकी एक्सपायरी डेट आप फिल कर लीजिए। And then service tax number है तो वो आप कर लीजिए, उसकी एक्सपायरी डेट करना है आपको। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपसे रिलेटेड है, करना चाहते हैं तो कर लीजिए। फूड लाइसेंस नंबर आपके पास है, उसकी एक्सपायरी डेट है तो वो कर लीजिए। जुडिक्शन का अगर आप डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। एंड यहाँ जो कंपनी है तो कंपनी यहाँ ड्रॉप डाउन में आपको शो होती है, तो रजिस्टर्ड है, कंपोजिशन है, अनरजिस्टर्ड है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारी रजिस्टर्ड है इसलिए हम रजिस्टर्ड सेलेक्ट करेंगे। टैक्स स्ट्रक्चर यहाँ देखिए आपको शो होता है, तो प्रोडक्शन वाइज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद देखिए वैल्यूएशन में ये तीन ऑप्शंस मिलते हैं, इसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फाइनेंशियल ईयर, तो यहाँ पे जो करेंट फाइनेंशियल ईयर है ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री है, तो फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी टू से thirty first of March twenty three तक आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाता है। इस टाइप से ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर लीजिए। पासवर्ड अगर आप रखना चाहते हैं, जैसे कि आप मार्ग software ओपन करें और आपको पासवर्ड शो हो तो आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। सेव चेंजेस में यस कर लीजिए। यहाँ पे एक आ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगते ही आपकी जो कंपनी है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। इस टाइप से आप मार्ग software में अपने कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया। I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो छोटा सा काम कर दीजिएगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो हमने कंपनी क्रिएट की थी वो शो हो रही है।
मार्ग को ओपन कर लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगी कि मॉडिफिकेशन कैसे करनी है। तो एग्जिट पे आप क्लिक कीजिए। शॉर्टकट की आप एल्ट प्लस एक्स भी कर सकते हैं। यहाँ आपको लिस्ट ऑफ कंपनी शो होगी, तो यहाँ पे सिर्फ एक कंपनी शो हो रही है क्योंकि मैंने सिर्फ अभी एक ही कंपनी क्रिएट की है। आपने अगर और भी कंपनी क्रिएट की है तो लिस्ट ऑफ कंपनीज़ में आपको और कंपनीज़ के नेम शो होंगे। अगर आप न्यू कंपनी क्रिएट करना चाहते हैं तो यहीं से एफ टू प्रेस करेंगे तो न्यू कंपनी के लिए आपको विंडो शो होगी, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। एफ टू प्रेस करते ही आप कंपनी न्यू क्रिएट कर सकते हैं अगर आप और भी कंपनी को क्रिएट करना चाहते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि मॉडिफिकेशन आपको कैसे करनी है क्रिएटेड कंपनी में। तो यहीं पे आपको कंपनी का जो नेम है वो सेलेक्ट कर लेना है और वहीं से आपको एफ थ्री या फिर फंक्शन एफ थ्री प्रेस करना है तो जो कंपनी है वो ओपन हो जाएगी। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी ओपन हो चुकी है। इसमें आप कोई भी मॉडिफिकेशन करना है तो आप कर सकते हैं, जैसे कि आपके कंपनी का जो एड्रेस है अगर वो चेंज हो गया है तो वो कर सकते हैं। फ़ोन नंबर चेंज हो गया है तो फ़ोन नंबर पे जाके कर्सर लेके आप उसको भी चेंज कर सकते हैं। कोई भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर जीएसटी नंबर चेंज है तो नीचे जीएसटी नंबर के पास जाइए एंड वहाँ पे आप जीएसटी नंबर भी चेंज कर सकते हैं। इस टाइप से अगर आपके कंपनी का वेबसाइट, ईमेल आईडी कोई भी चेंजेस है तो वो चेंजेस आप यहाँ से कर सकते हैं। उस चेंजेस को करने के बाद यहीं से आपको इस स्क्रीन को सेव कर लेना है एंटर प्रेस करते हुए। तो यहाँ पे जो भी कंपनी में चेंजेस हैं, आपने जो भी चेंजेस किए हैं, मॉडिफिकेशन किए हैं, वो मॉडिफिकेशन आपका सेव हो जाएगा। तो इस टाइप से आप किसी भी कंपनी में मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। उस कंपनी में सिंपल जाना है, वहाँ से एफ थ्री प्रेस करना है। अगर आपका कीबोर्ड चेंज है तो वहाँ से function plus F three press करेंगे तो वो कंपनी ओपन हो जाएगी एंड वहाँ पे जिस भी टाइप के आप चेंजेस करना चाहते हैं कर सकते हैं एंड उस चेंजेस को आप सेव कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे वीडियो को सर्च भी कर सकते हैं Suman Education hub नाम से। तो इस टाइप से I hope ये जो वीडियो है मैंने आप लोग के साथ जो शेयर की है ये सभी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.